फ़िल्म इंडस्ट्री की एक Actress जो सीनियर हैं, जिन्होंने अपने करियर में काफ़ी उतार चढ़ाव देखे हैं और फ़िल्म इंडस्ट्री का काला चेहरा भी देखा है, कास्टिंग काउच जैसी चीज़ भी देखी है और कैसे यहाँ पर धोखा दिया जाता है, कैसे इस्तेमाल किया जाता है, ये सब एक्सपीरियंस किया है। उन्होंने नई एक्ट्रेसेस को एक राय दी है। उन्होंने कहा कि इस इंडस्ट्री में काम करो, लेकिन कभी भी अपने Director या प्रोड्यूसर के साथ सो मत। मैरिड Director प्रोड्यूसर के साथ तो कभी रिलेशनशिप में रहना ही मत। एक्चुअली नीना ने अपनी बुक में इस बात का ज़िक्र किया है। नीना ने कहा कि कभी किसी Director या प्रोड्यूसर के साथ सोना मत। हो सकता है ये आपको कैजुअल लगे क्योंकि हर कोई करता है और इसे स्वीकार भी किया जाता है, लेकिन ऐसा करके आप कभी उस Director या प्रोड्यूसर के साथ काम नहीं कर पाएँगे। ऐसा इसलिए क्योंकि कोई भी शख्स अपने आसपास ऐसी कोई चीज़ नहीं चाहता जिससे उसे प्रॉब्लम हो सके। वो आपके लिए अपनी पत्नी को कभी नहीं छोड़ेगा और इसमें कोई आश्चर्य की बात नहीं है, क्योंकि आप कोई पहली महिला नहीं होंगी उसके साथ जो हम बिस्तर हुई होंगी। नीना ने यह भी बताया कि इंडस्ट्री में इन बातों को लेकर कुछ लोग तो अपने इरादों को पहले ही स्पष्ट कर देते हैं, जबकि कुछ ऐसे होते हैं जो Actress को अपने प्यार में फंसाते हैं, ठीक वैसा ही जैसे एक स्टूडेंट टीचर से प्यार करने लगता है। नीना ने यह भी कहा कि ये बात बहुत ही नॉर्मल है कि जब आप किसी चार्मिंग पर्सनालिटी से मिलते हैं जिसके पास नॉलेज है, जो फेमस है, जो बहुत अपने काम में माहिर है, उस पर्सनालिटी से इंप्रेस होना बहुत कॉमन बात है। नीना ये भी कहती है कि क्या आपको लगता है जब आप इस तरीके से उसकी पर्सनालिटी की तरफ़ आकर्षित होंगे और आप उसके पास जाएँगे तो वो आपको रोकेगा या मना करेगा? हो सकता है कुछ लोग ऐसा करे भी, लेकिन हर समय अगर आप अपनी अदाओं से उसे हिंट देती रहेंगी तो शायद आप खुद बर्बाद हो जाएँगी। नीना ने यह कहा कि इस चैप्टर को पढ़ने के बाद भी मुझे पता है कि इंडस्ट्री में बहुत सारी लड़कियाँ ऐसे लोगों से संबंध बनाएँगी और उनसे प्रेम संबंध रखेंगी, भले ही वो शादीशुदा ही क्यों ना हो, क्योंकि वो ताकतवर है और उनकी इंडस्ट्री में पकड़ है। लेकिन ये भी सच है कि इंसान अपनी ही गलतियों से सीखता है, किसी दूसरे की गलतियों से बहुत कम लोग सीख लेते हैं। नीना गुप्ता ने यह भी कहा कि महज Director या प्रोड्यूसर के साथ Actress के अफेयर की अफवाह उड़ने से ही उसका करियर खराब हो जाता है। इतना सब कुछ बोलने के बाद नीना अपने साथ हुए उस वाक्य को शेयर करती है और बताती है कि एक शादीशुदा Director के साथ मेरी भी अफवाह उड़ी थी। नीना कहती है कि जब मैं किसी से क्लोज होती हूँ तो मैं उससे हाथ मिलाती हूँ, मैं उससे गले लगा लेती हूँ, मैं ऐसी ही हूँ। एक बार एक Director के साथ जब मेरी अफवाह उड़ी तो उस Director की पत्नी ने मुझे अपने घर बुलाया और मुझ पर गंभीर आरोप लगाए। मैंने उन्हें समझाया कि ऐसा कुछ नहीं है, मैं सबसे ऐसे ही बात करती हूँ, लेकिन उन्होंने मेरा विश्वास नहीं किया। उस Director की पत्नी ने नीना से कहा कि इन्होंने इतनी सारी एक्ट्रेसेस के साथ काम किया है, उनके साथ ऐसे कभी नाम नहीं उड़े, तुम्हारे साथ ही ऐसा क्यों?
नीना ने कहा कि इस बारे में मेरे पास कोई जवाब नहीं था कि मेरे साथ ही इसकी अफवाह क्यों उड़ी, वरना मैं जानती हूँ कि इस Director के और भी लड़कियों से अफेयर थे, लेकिन वो बातें कभी सामने ही नहीं आई। नीना ने कहा कि मैं भोली भाली थी, मुझे समझ नहीं आता था, मैंने सारी बातें जो हैं वो सच्चाई से उस पत्नी के सामने रख दी, लेकिन शायद मेरा ये बेबाकपन ही प्रॉब्लम बना। आगे चलकर उस Director ने मेरे साथ कभी भी काम नहीं किया। तो कुछ इस तरीके से अपने पास्ट एक्सपीरियंस के हिसाब से नीना गुप्ता ने इंडस्ट्री में काम करने वाली एक्ट्रेसेस को सलाह दी कि कभी भी अपने Director या प्रोड्यूसर के साथ मत सो, क्योंकि उससे आप अपने आप को बर्बाद करेंगे, वो आगे आपके साथ कभी भी काम नहीं करेगा।